हाय मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग? 2023 के जो थर्ड सेमेस्टर के लड़के थे, जो B.Ed विभाग के लड़के थे, और खासकर मैं अपनी यूनिवर्सिटी की आज बात, बात बताने वाला हूँ जो महाराजा सुहेलदेव यूनिवर्सिटी की है। तो काफ़ी लोग मुझसे ये पूछ रहे थे कि भैया परीक्षा फॉर्म कब से भरना शुरू हो जाएगा, हमारा पेपर कब से शुरू होगा। तो आज मैं इसी टॉपिक को लेकर आया हूँ। और गाइस मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपका परीक्षा फॉर्म कब से कब तक और कब तक आप शुद्धिकरण कर सकते हैं, कब तक आप अपने कॉलेज में उसको जमा कर सकते हैं और कब तक आप जो है जो कॉलेज का रोल नंबर है उसको प्राप्त कर सकते हैं। और गाइस उसके बावजूद कितने दिनों में आपका जो है पेपर करवाएगी यूनिवर्सिटी, इसके बारे में मैं डिटेल से आपको बताने वाला हूँ। तो गाइस जैसे कि मैं आपको आज आज की जो न्यूज़ है महाराजा सुहेलदेव यूनिवर्सिटी azamgarh की जो न्यूज़ है वो यूनिवर्सिटी से कल एक डाटा वेरीफाई होकर आपके समक्ष आया होगा। बहुत लोगों ने ये डाटा देख भी लिया होगा कि आपके जो थर्ड सेमेस्टर के हैं या जो बीएससी एग्रीकल्चर के हैं, एमए के हैं जो या llb के जो छात्र हैं, उनका परीक्षा फॉर्म जो है भरना शुरू हो गया है। खासकर मैं थर्ड सेमेस्टर की बात बताता हूँ कि जो B.Ed विभाग में थर्ड सेमेस्टर के लड़के हैं, क्योंकि मैं B.Ed से रिलेटेड वीडियो बनाता हूँ, लेकिन ये वीडियो जो महाराजा सुहेलदेव की अगर कोई भी कैंडिडेट जो एग्रीकल्चर या एमएससी या llb करके कोर्स कर रहे हैं तो उनके लिए भी ये इंपॉर्टेंट हो सकता है या है भी। और गाइस मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो आपका परीक्षा फॉर्म है वो भरने के लिए आज से शुरू हो गया है। आज तारीख की बात करें कि कितना तारीख है, तो आज 9 नवंबर है। आज 9 नवंबर से आपका परीक्षा फॉर्म भरना शुरू हो गया है और इस बीच में आप जो है परीक्षा फॉर्म भर सकते हैं। किस बीच में, तो अंतिम तिथि जो है आपकी वो 20 नवंबर है। नौ नवंबर से शुरू है, 20 नवंबर तक आपके अंतिम तिथि है। तो कुल मिला के लगभग 11 से 12 दिन आपको टाइम दिया है यूनिवर्सिटी। बाद आपका 3 दिन जो है करेक्शन के लिए डेट उपलब्ध है। अंतिम दिन जो परीक्षा फॉर्म भरने का है वो 20 तारीख है, 20 नवंबर है। और 21, 22, 23 आप 3 दिन में अपना जो शुद्धिकरण कर सकते हैं। अगर बाई चांस ने आपने कुछ भी मिस्टेक कर दिया है, खासकर गाइस आप इस बात को ध्यान रखिएगा कि आपको जो सब्जेक्ट चूज करना है, जैसे एग्रीकल्चर वाले हैं या बायो वाले हैं या मैथ वाले हैं, तो उसमें एक अदर सब्जेक्ट चूज करने के लिए थर्ड सेमेस्टर में, तो उसको आप ध्यान से चूज करिएगा और अपने प्रोफेसर से पूछ के चूज करिएगा कि कॉलेज में कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाया गया है, कौन किसको प्रेफर देना चाहिए। तो ऐसा कुछ है गाइस, इसमें एक जो आपने ग्रेजुएशन में किया होगा वही आपको एक सब्जेक्ट इसमें पेपर देना पड़ेगा। तो फॉर्म भरते समय इस बातों को ध्यान रखे रहिएगा गाइस। आज 9 तारीख है और हमें मुझे जो है एग्जैक्ट डाटा ये नहीं प्राप्त हुआ है कि कितना फॉर्म का पैसा इस बार लग रहा है। जैसे कि फर्स्ट सेमेस्टर की अगर मैं बात करूं तो मेरा लगभग तेरह से चौदह सौ रुपया लगा हुआ था, और सेकंड सेमेस्टर की बात करूं तो एक हज़ार रुपया लगा हुआ था, और थर्ड सेमेस्टर की अगर मैं मुझे अभी तक पता नहीं, लेकिन उम्मीद करते हैं कि हज़ार रुपया से कम आपका इस बार भी परीक्षा फॉर्म नहीं लगेगा सरकारी कॉलेज के लिए। प्राइवेट कॉलेज वाले अपने मन मुताबिक परीक्षा फॉर्म भरते हैं, अपने मन मुताबिक हिसाब से सारा डाटा जो है करवाते हैं या फिर फॉर्म फिल करते हैं। गाइस अगर आपका जो है परीक्षा फॉर्म भरते समय अगर आपका पता गलत हो गया है या आ, कुछ ऐसी चीज़ें गलत हो गई जो निगलेक्ट किया जा सकता है, तो उससे कोई परेशानी नहीं है। लेकिन आपके फादर का नाम, आपकी माता श्री का नाम और आपका जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन है जो आपने ग्रेजुएशन में करके आया होगा वो सब आपकी गलत नहीं होने चाहिए। अगर वो सब गलत होता है तो आप जो आने वाले समय में B.Ed करके भी कुछ वैकेंसी ऐसी रहती है जिसमें अगर आप अपने सब्जेक्ट को नहीं फिल किए हैं तो आप जो है उसमें नहीं बैठ सकते हैं।
तो इसको आप ध्यान में रखिएगा, आप अपना खुद का नाम, ये सब गलत ना हो पाए, पता से कोई दिक्कत नहीं, डेट ऑफ बर्थ से कोई दिक्कत नहीं। जैसे कि आप लोगों ने मार्कशीट अपना देखा होगा, केवल हाई स्कूल के मार्कशीट में आपका जो है डेट ऑफ बर्थ लिखा हुआ है और इसके अलावा किसी मार्कशीट में डेट ऑफ बर्थ नहीं लिखा रहता, या आपका पता भी कहीं नहीं लिखा रहता, क्योंकि पता लोगों का जो है दिन ब दिन बदलते रहता है, पता नहीं आज यहाँ है कल वहाँ का आधार कार्ड हो गया या जो है पता चेंज हो गया। तो इसके लिए आप बिल्कुल घबराइएगा मत, आप अपने नाम और अपना जो है जो रोल नंबर है या जो माइग्रेशन है फर्स्ट सेमेस्टर वाले कैंडिडेट है, तो इन सब बातों को ध्यान रखे रहिए। और ख़ास बात ध्यान ये रखे रहिएगा कि सब्जेक्ट आपका ग्रेजुएशन में क्या है उसको, और कुछ सब्जेक्ट ऐसे भी रहते हैं जो निगलेक्ट करना चाहिए या आगे इसका स्कोप नहीं है, तो उसको भी आप सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन ध्यान में रखे रहिए। जैसे कि मेरा एग्रीकल्चर का है, उसमें एग्रीकल्चर के दो सब्जेक्ट को चूज करना है, तो एक मैं जो सो, सोचा हूँ उसको मैं चूज करूँगा। तो आप लोग अपने कॉलेज के हिसाब से पूछ लीजिएगा कि इसमें कौन सा सब्जेक्ट चूज करना है, तो उसी हिसाब से आप सब्जेक्ट चूज कर सकते हैं। और गाइस इसके बाद जो ये सब आपका जो है 9 से लेकर और 20 तारीख तक परीक्षा फॉर्म भरना शुरू हो जाएगा। 21, 22, 23 आप करेक्शन कर सकते हैं। इसके बाद इसके बाद अब क्या होगा, सत्ताईस तारीख को आप जो अपना जो यूनिवर्सिटी से आता है रोल नंबर उसको प्राप्त कर सकते हैं। यूनिवर्सिटी का रोल नंबर कहने का मतलब ये है कि एनरोलमेंट नंबर वो देते हैं, कॉलेज वाले देंगे आपके, और वहाँ से आप अपना एडमिट कार्ड निकाल सकते हैं। ये का खासकर सरकारी कॉलेज वालों का जो है जो यूनिवर्सिटी का रोल नंबर है वो आता है। प्राइवेट कॉलेज वालों के जो कॉलेज रहता है उस पर एनरोलमेंट नंबर चला जाता है, यूनिवर्सिटी के द्वारा वेरीफाई होकर भेज दिया जाता है। तो वो कॉलेज वाले क्या होता है, प्राइवेट कॉलेज वाले वो उसी एनरोलमेंट नंबर से और नाम से जो है एडमिट कार्ड निकाल लेते हैं और एक अच्छे अच्छे रकम से जो है आपको एडमिट कार्ड डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। जैसा कि आप जानते होंगे मेरे कई सहपाठी हैं जो तीन तीन हज़ार रुपये में जो है बीएड का एडमिट कार्ड जो है परीक्षा देने के लिए प्राप्त किए हैं। तो वो प्राइवेट वालों का अपना कमाने का सीन है, सरकारी कॉलेज में ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप जो महाराजा सुहेलदेव के या किसी भी यूनिवर्सिटी के सरकारी कॉलेज से जुड़े हुए रहेंगे तो आप एडमिट कार्ड के लिए कोई पैसा नहीं दीजिएगा और कोई पैसा लगता भी नहीं है। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी ही लग रही होगी, और अगर अच्छी लग रही हो और आप azamgarh के निवासी हैं या महाराजा सुहेलदेव यूनिवर्सिटी के निवासी हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर परीक्षा की बात किया जाए कि परीक्षा कितने दिनों में होगा, तो अगर आप कहिए मैं दूसरे वीडियो में एक विस्तारपूर्वक जानकारी लाऊँगा, लेकिन मैं ऐसा मोटा मोटा आपको जानकारी दे दे देता हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जनवरी के फर्स्ट वीक में और या फिर जो जैसे कि अगले अगर सेकेंड सेमेस्टर की बात किया जाए तो लगभग हम सबका जो है अप्रैल में, अप्रैल उनतीस उनतीस अप्रैल तक जो है परीक्षा फॉर्म भरना मतलब भर के कंप्लीट हो गया था। और इसके बाद जाके बीस मई से हम सबका पेपर हुआ था। तो एक लगभग एग्जामिनेशन फॉर्म जब तक आपका कंप्लीट नहीं हो जाएगा, यूनिवर्सिटी से रोल नंबर नहीं आ जाएगा, तो उसके बावजूद 20 दिन का आगे एक्सटेंड करके आप लीजिएगा, तो वही जो है सत्ताईस तारीख तारीख को आपको कंप्लीट हो रहा है, यूनिवर्सिटी का रोल नंबर प्राप्त होगा। और उसके बाद गाइस जनवरी के फर्स्ट वीक में या फिर आपका पेपर हो सकता है या दिसंबर के लास्ट वीक में आपका पेपर हो सकता है, मतलब 20 दिसंबर से लेकर और सात जनवरी के बीच में आपका पेपर। मेरे हिसाब से मैं अपना जो व्यू बता रहा हूँ, जो पिछले दो तीन सालों से मैं आ, मतलब जौनपुर यूनिवर्सिटी से जब महाराजा सुहेलदेव के पहले जब यूनिवर्सिटी जुड़ी हुई थी तब ऐसे आता था, तब परीक्षा फॉर्म आपका भर उठता था तो तो बीस बीस से पच्चीस दिन के बीच के बाद भी आपका जो है पेपर होता। तो यही मोटा मोटा मैं अनुमान लगा के आपको चल रहा हूँ कि दिसंबर के लास्ट वीक में और जनवरी के पहले, दिसंबर के लास्ट और जनवरी के पहले इसी दोनों हफ्तों में आपका पेपर हो सकता है। तो लोग आप लोग जो है तैयार हो जाइए और सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आपका अच्छा डालिएगा, जिससे आने वाले समय में आप जब टीचर बनने जाए तो आपके जो सब्जेक्ट डाले हों उसकी मतलब आगे स्कोप हो, स्कोप ऐसे ऐसे सब्जेक्ट को चुनिएगा जो आगे स्कोप दायक हो, आपको नौकरी में मदद कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय इंडिया, जय प्रयागराज, जय संगमनेरी, जय महाराजा सुहेलदेव।